नमस्कार साथियों, मैं प्रवीण कुमार जैन PM CLASSES 105 चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए आचार्य विश्वनाथ प्रणीत साहित्य दर्पण को लेकर आया हूं। इससे संबंधित वीडियो की बहुत ही मांग हो रही थी, सभी लोग बोल रहे थे लक्षण ग्रंथों की वीडियो बनाइए, तो मैंने प्रयास किया है आपके लिए पहुंचाने का। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें और कुछ भी कमी रह गई हो तो अपनी कमी को कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट के माध्यम से हमें बताएं। दोस्तों एक बात और बता दें, आप हमारे चैनल PM CLASSES 105 से यदि नहीं जुड़े हों तो जुड़ जाइए, ताकि आपके लिए आगे भी और भी अच्छी वीडियो हम ला सकें। और शेयर ज़रूर करें और अपने मित्रों को ज़रूर बताएं। हमने अपना फेसबुक का एक ग्रुप भी बनाया हुआ है PM CLASSES 105, आप उसको भी जा कर के जुड़ सकते हैं। और एक फेसबुक पेज भी है PM CLASSES 105 1 के नाम से, तो आप उस पर भी जाके लाइक कर सकते हैं, तो हमारे वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। देखते हैं दोस्तों साहित्य दर्पण का प्रथम परिच्छेद से संबंधित जानकारी। साहित्य दर्पण का हमने पहले सामान्य परिचय बताया है। यह इसके लेखक हैं आचार्य विश्वनाथ। समय है चौदहवीं शताब्दी, यह चौदहवीं शताब्दी में लिखा गया। इनके पिता का नाम था, आचार्य विश्वनाथ के पिता का नाम था श्री कवि पंडित चंद्रशेखर। चंद्रशेखर इनका मुख्य नाम था और एक श्री कवि पंडित इनकी उपाधि थी। पितामह इनके थे नारायण, यह भी अच्छे कवि और पंडित घराने के थे, तो यह भी अच्छे पंडित हैं नारायण। आचार्य विश्वनाथ की रचनाएं, आचार्य विश्वनाथ ने जो अन्य रचनाएं की हैं उन रचनाओं को मैं आज आपके लिए बताने जा रहा हूं। दोस्तों देखें और इनको याद कर लें, यह भी प्रश्नोत्तर इनमें से आ सकते हैं। जो राघव विलास रचना है यह आचार्य विश्वनाथ की है, महाकाव्य नाम से है। कुवलयाश्वचरितम प्राकृत काव्य है यह। चंद्रकला नाटिका है। प्रभावती परिणय यह नाटक है। प्रशस्ति रत्नावली यह षोडश भाषा निर्मित, सोलह भाषाओं में निर्मित एक करम्भक है, जिसमें पाली, प्राकृत आदि, अपभ्रंश आदि कई भाषाएं हैं। ऐसे सोलह भाषाओं का प्रयोग इसमें किया हुआ है प्रशस्ति रत्नावली में। नेक्स्ट है दोस्तों नरसिंह विजय विजय, यह खंडकाव्य है इनका। कंसवधम यह काव्य है और साहित्य दर्पण यह काव्य शास्त्रीय ग्रंथ है जो कि हम अभी अध्ययन कर रहे हैं। एक और ग्रंथ इन्होंने लिखा हुआ है काव्य प्रकाश दर्पण, यह काव्य प्रकाश टीका है।
इस प्रकार आगे देखते हैं दोस्तों आचार्य विश्वनाथ की उपाधि। आचार्य विश्वनाथ की क्या-क्या उपाधि है, यह भी महत्वपूर्ण है, यह भी इनमें से भी प्रश्नोत्तर बन सकते हैं। दोस्तों मुख्यतः नेट में, नेट की जो परीक्षा है, यूजीसी की नेट की परीक्षा, इसमें से भी ये प्रश्न आ सकते हैं। तो दोस्तों आप इसके लिए अच्छे से याद कर लें। देखते हैं उपाधियों को। आलंकारिक विश्वनाथ की उपाधि है आलंकारिक, ध्वनि प्रस्थापन परमाचार्य, अष्टादश भाषा विलासिनी भुजंग, संगीत विद्याधर, कला विद्या मालती मधुकर, विविध विद्यार्णव कर्णधार, विविध विद्यार्णव कर्णधार, सांधि विग्रहक, सांधि विग्रहक कविराज। यह आठ उपाधि इनकी थी। नेक्स्ट है दोस्तों ग्रंथ विभाजन। तो इनका जो ग्रंथ विभाजन है वह है दस परिच्छेदों में, दस परिच्छेदों में विभाजित है यह साहित्य दर्पण ग्रंथ। और यह लक्षण ग्रंथ या काव्य शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है। विधा इसकी लक्षण ग्रंथ की कोटि में आता है। काव्य शास्त्र और नाट्य शास्त्र दोनों का समावेश इसमें है। काव्य शास्त्र और नाट्य शास्त्र दोनों का समावेश है। अब देखते हैं हम प्रथम परिच्छेद संबंधी प्रश्नों को। प्रथम परिच्छेद दोस्तों छोटा सा है जिसमें काव्य शास्त्र निरूपण है, तो इसका नाम ही है, इस प्रथम परिच्छेद का नाम है काव्य स्वरूप निरूपणम। काव्य स्वरूप निरूपणम। इसमें जो दस परिच्छेद हैं, दसों परिच्छेद के नाम अलग-अलग हैं, तो यह नाम भी पूछे जा सकते हैं, तो आप इनको भी याद कर लें, काव्य स्वरूप निरूपणम। इसका मंगलाचरण पहले हम करेंगे। तो मंगलाचरण है शरदिंदु सुंदर रुचि चेतसी सा मे गिराम देवी अपहृत तमः संतत मर्था नखिलान प्रकाशयतु। इसका अन्वय देखते हैं दोस्तों। शरदिंदु सुंदर रुचि सा गिराम देवी मे चेतसी संततम तमः अपहृत्य अखिलान अर्थान प्रकाशयतु। अर्थ आप समझ सकते हैं एक एक शब्द का। शरद इंदु सुंदर रुचि मतलब शरद ऋतु के चंद्रमा के समान रुचि वाले, वह सा मतलब वह, ग्राम देवी वाणी की देवी, ग्राम मतलब होता है वाणी, तो वाणी की देवी मे चेतसी मेरे मन को, मेरे मन में जो अंधकार है, तो हमारे इस संतत मतलब गहन अत्यधिक तमह अंधकार को अपहृत्य दूर करके मेरे मन में विराजे हुए बैठे हुए अंधकार को, अंधकार रूपी अज्ञान को दूर करके अखिलान अर्थान प्रकाशयतु, संपूर्ण अर्थों का प्रकाशन करें। इस प्रकार से यह मंगलाचरण है।
तो शरदिंदु सुंदर सुंदर रुचि, यह शरद ऋतु के चंद्रमा के समान सुंदर कांति के समान कांति वाली। देखते हैं दोस्तों, शरद ऋतु के चंद्रमा की सुंदर कांति के समान कांति वाली वह सा मतलब वह ग्राम देवी, वाणी की अधिष्ठात्री देवी, सरस्वती देवी, मे चेतसी मेरे चित्त में संततम गहन तमह अज्ञान रूपी अंधकार का अपहृत नष्ट करके अखिलान समस्त अर्थान अर्थान मतलब प्रमेय रूप अर्थों को प्रकाशयतु, प्रकाशित करे। इस प्रकार यह अर्थ है। दुर्गा पक्ष में भी इसको लिया जाता है। पार दुर्गा मतलब होता है पार्वती, तो पार्वती के पक्ष में भी लिया जाता है। भगवान शंकर में अभिलाषा रखने वाली भगवती पार्वती हमारे पार्वती हमारे मतलब अज्ञान रूपी अंधकार को नष्ट करके अर्थों को प्रकाशित करे। इस प्रकार अर्थ भी दो अर्थ इसके लिए जाते हैं। भगवान शंकर और पार्वती अर्थ लिया जाता है और एक में सरस्वती देवी, सरस्वती देवी जो वाणी की देवी कही गई है, उनको लिया जाता है। काव्य का प्रयोजन नेक्स्ट है दोस्तों इसमें काव्य का प्रयोजन। तो काव्य का प्रयोजन है चतुर्ग चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, सुखादल्पधियामपि काव्यादेव यतस्तेन तत्स्वरूपम निरूप्यते। चतुर्वर्ग फल प्राप्ति मुख्य प्रयोजन काव्य का। चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, चतुर्वर्ग मतलब होता है चार पुरुषार्थ, धर्म अर्थ काम मोक्ष के फल की प्राप्ति। अन्वय के साथ अर्थ लगाएंगे। यतः अल्पधियाम अपि सुखात् चतुर्वर्ग फल प्राप्ति काव्यात एव तेन तत्स्वरूपम निरूप्यते। क्योंकि कम बुद्धि वालों को भी आसानी से ही धर्म अर्थ काम एवं मोक्ष रूप चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति काव्य से ही होती है। इस कारण उस काव्य के स्वरूप का निरूपण किया जाता है। यह सामान्य सा अर्थ है, इसको भी देख सकते हैं। यतः मतलब क्योंकि अल्प धियाम कम बुद्धि वाले को भी सुखात सुखपूर्वक आसानी से चतुर्वर्ग फल प्राप्ति, चारों वर्ग जो चार पुरुषार्थ चतुष्टय जिन्हें कहते हैं, धर्म अर्थ काम मोक्ष रूप चतुर्वर्ग फल की प्राप्ति काव्य से ही, काव्यात एव काव्य से ही हो सकती है। तेन तत्स्वरूपम निरूप्यते, इसलिए उसका का स्वरूप वर्णन किया जा रहा है। काव्य का स्वरूप क्या है तो देखते हैं। साहित्य दर्पण के अनुसार काव्य का स्वरूप है वाक्यम रसात्मकम काव्यम। वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। काव्य वाक्यम रसात्मकम काव्यम। साहित्य दर्पण के अनुसार काव्य की परिभाषा, काव्य का लक्षण, काव्य का स्वरूप क्या है तो यह है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, अर्थात रस से युक्त वाक्य ही काव्य है। रस से युक्त वाक्य ही काव्य कहा गया है।
साहित्य दर्पण ग्रंथ में आचार्य विश्वनाथ ने अन्य मतों का खंडन भी किया है। तो वह खंडन देखते हैं हम किन किन का हुआ है। आचार्य मम्मट, मम्मट की परिभाषा जो है तददोषौ शब्दार्थौ सगुणा वनलंकृति पुनः क्वापि। तददोषौ शब्दार्थौ सगुणा वनलंकृति पुनः क्वापि। यह जो परिभाषा है इसका खंडन किया हुआ है आचार्य विश्वनाथ ने अपने साहित्य दर्पण ग्रंथ में। अर्थ देखते हैं। दोष से रहित गुण से विशिष्ट, फिर कहीं अलंकार से मंडित ना भी रहे, ऐसे शब्द एवं अर्थ काव्य हैं। क्या कहा हुआ है? दोष से रहित गुण से विशिष्ट, दोष से रहित हो और गुण से विशिष्ट हो, फिर कहीं अलंकार से मंडित ना भी रहे, अर्थात अलंकार तो वैसे होना चाहिए लेकिन ना भी रहे तो ऐसे शब्द एवं अर्थ काव्य कहलाते हैं, यह मम्मट ने कह दिया। और यही सबसे बड़ा गड़बड़ हो गया। सभी आचार्यों ने इसका खंडन किया क्योंकि उन्होंने बोल दिया अनलंकृति पुनः क्वापि। यह लाइन सबसे ज्यादा घर कर गई अन्य आचार्यों के दिल में, अनलंकृति ही पुनः कापी क्वापि। जो पीयूष वर्ष जयदेव हैं उन्होंने अपने चंद्रालोक में भी लिख दिया कि असौ न मन्यते कस्मात् धनुषण मन अलंकृति, अर्थात यदि अलंकार को ऐसा मानते हैं कि वह काव्य में हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो वह ऐसा क्यों नहीं मान लेते कि अग्नि में उष्णता नहीं होती है। अंगीकरोति यह काव्यम सगुणा वनलंकृति असौ न मन्यते कस्माद् धनुषण मनलंकृति, इस प्रकार उन्होंने समझाया। देखते हैं दोस्तों अगला कुंतक का। तो कुंतक का जो है आचार्य कुंतक ने लिखा है वक्रोक्ति जीवितम अपना लक्षण ग्रंथ, और वक्रोक्ति जीवितम में उन्होंने वक्रोक्ति को काव्य का लक्षण माना है। वक्रोक्ति काव्य जीवितम, यह उन्होंने परिभाषा दी है काव्य की, अर्थात वक्रोक्ति को ही काव्य की आत्मा कहा है। इसका भी खंडन आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ में किया हुआ है। नेक्स्ट है आनंद वर्धनाचार्य, जो कि ध्वन्यालोक के रचेत, रचेता हैं। इन्होंने काव्यस्य आत्मा ध्वनि इस प्रकार कहा है, अर्थात काव्य की आत्मा ध्वनि है। इसका भी खंडन आचार्य विश्वनाथ जी ने अपने साहित्य दर्पण में किया है। वामन, आचार्य वामन जो हुए हैं उन्होंने रीति को काव्य का लक्षण माना है। इनकी परिभाषा है रीतिरात्मा काव्यस्य, अर्थात काव्य की आत्मा रीति है। इसका भी खंडन आचार्य विश्वनाथ ने किया हुआ है।
आगे हम बता रहे हैं अनुबंध चतुष्टय, जो कि चार प्रकार के होते हैं। इसके नाम से ही पता चल रहा है हमें, चतुष्टय मतलब चार। तो अनुबंध कितने होते हैं? चार प्रकार के। विषय, संबंध, अधिकारी, प्रयोजन। समझते हैं इनको कैसे। एक ग्रंथ मान लीजिए कोई है, साहित्य दर्पण है, तो इसका विषय क्या है? मतलब लक्षण बताना, काव्यों का लक्षण इसका उनका विषय हो गया। संबंध किससे है? तो संबंध है यह महाकाव्यों से, नाटकों से, या फिर और भी जो भी पढ़ाई से संबंधित है, ग्रंथों से संबंधित है, यह संबंध हो गया। अधिकारी कौन है? तो अधिकारी हम सब हैं, पढ़ने के अधिकारी। इसका प्रयोजन क्या है? प्रयोजन ये है कि हम पढ़ेंगे तो हम अपने महाकाव्य, नाटक, साहित्य आदि का लक्षण जानेंगे। यह सब जो है प्रत्येक ग्रंथ में ऐसा चलता है। अनुबंध चतुष्टय चारों होना, होना चाहिए। दोष का स्वरूप आगे बता रहे हैं, जो कि साहित्य दर्पण में वर्णित है आचार्य विश्वनाथ द्वारा। दोषास्तस्यापकर्षकाः, यह जो है यह भी आगे की लाइन है उसी के, जो वाक्यम रसात्मकम काव्यम है, उस यह पूरा एक श्लोक है, तो उसके आगे की लाइन यह दूसरा चरण है। पहली, पहला चरण है वाक्यम रसात्मकम काव्यम दोषास्तस्यापकर्षकाः, अर्थात दोष जो होते हैं उसको अपकर्षण करने वाले होते हैं। किसको? काव्य को। जो, जो रस का अपकर्षण करने वाले हैं वे दोष कहलाते हैं। तो यह अपकर्षण करने वाले जो होते हैं वह दोष हैं। रस हमें नहीं आ पा रहा है किसी काव्य के पढ़ने से या किसी नाटक या किसी कहानी के पढ़ने से हमें रस नहीं मिल रहा है, वह नीरस है यदि, तो वह दोष है उसका। क्योंकि जो साहित्य होता है वह रसवान होता है, रस से सहित होता है, उसमें रस मिलता है, पढ़ने से हमें आनंद की प्राप्ति होती है, तो वह कहलाता है काव्य। आगे गुण का स्वरूप बताया है, उत्कर्ष हेतवा प्रोक्ता गुणालंकार रीतयः। यह इसी के आगे की लाइन है। वाक्यम रसात्मकम काव्यम दोषास्तस्यापकर्षका दोषास्तस्यापकर्षकाः उत्कर्ष हेतवः प्रोक्ता गुणालंकार रीतयः। यह एक पूर्ण श्लोक हुआ। तो गुण का स्वरूप दूसरी लाइन में यहाँ पर बताया हुआ है, अर्थात गुण, अलंकार एवं रीति काव्य के उत्कर्ष के हेतु है। काव्य का उत्कर्ष किससे होता है, काव्य अच्छा किस प्रकार बनता है, तो वह गुणों से, अलंकारों से और रीतियों से। आपको पता होगा कि रीति बामन, रीति चार प्रकार की होती हैं, लाटी, पांचाली रीति, वैदर्भी, गौड़ी, ये चार होती हैं। इस प्रकार अलंकार भी होते हैं और गुण भी।
सत्व रजस तमस आदि गुण जो होते हैं, और भी गुण हो सकते हैं। तो इस प्रकार ये हमने आपके लिए साहित्य दर्पण के प्रथम परिच्छेद की वीडियो बताई। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी होगी और यदि अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक एक बार ज़रूर कर दें, जिससे हमारा उत्साहवर्धन हो, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे संस्कृत से रिलेटेड वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल सकें। दोस्तों, एक बात और हम बताना चाहते हैं, यदि आपने हमारे फेसबुक पेज को अभी तक लाइक नहीं किया है या फेसबुक पेज ग्रुप है जो उससे नहीं जुड़े हैं तो उससे भी जुड़ जाइए। फेसबुक पेज और फेसबुक ग्रुप दोनों PM CLASSES 105 चैनल के नाम से बने हुए हैं। इसकी डिस्क्रिप्शन में भी मैं भी आपको मैं लिंक दे दूंगा फेसबुक पेज को लाइक करने के लिए, जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन फेसबुक के माध्यम से आपको मिल जाएगी। और यदि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारे नंबर, जो नंबर है मैं आपको बता रहा हूँ, nine three zero one two four two nine eight two, इस पर हमें आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। और व्हाट्सअप करके आप नाम बताएं, पता बताएं, मैं आपको अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट में जोड़ लूँगा, जिससे हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। नमस्कार।